तो दोस्तो आज को माँ का और गर न जा रहे थर स्टांडर की इंगलिश पोयम जिसका नाम है दोस्तो I would like to be a lighthouse जियां दोस्तो आज देखलेंगे इस पोयम का पहले प्रोनौसेशन फिर जाएंगे मिनिंग की और और लास में डिस्कस करेंगे पोयम की आउटकम्स को तो चलिए दोस्तो विनाद ग्वाजल स्टूडू को यहां से हम शुरू करते हैं हेलो एरुआन आइम मोहत पांड़े और वाचिंग ट्रेंडी चैट सो गाईज आज आज है मेंशन बिफोर इंदी स्टूडियो जैसे के दोस्तो मैंने आपको बता ही दिया था इस उड़ मां करकरने जारे थर्ट स्टैंडर की इंगलिश पोयम जिसका नामे दोस्तो आइवुड लाइक टू बिल लाइक टू बी लाइट हाउस तो दोस्तो पहले देख लेंगे इस पोयम का प्रोनौसेशन फिर जाएंगे मिनिंग की और लास मेंड इसस करेंगे पोयम के आउटकम्स को तो चलिए दोस्तो आभी टेक्सबूक निकाल लीजे और आज है इसी देफ फोटिंत पोयम पे जिसका नामे दोस्तो आइवुड लाइक टू बेल लाइट हाउस तो चलिए दोस्तो पहले हम देख लेंगे पोयम की प्रोनौसेशन तो दोस्तो पोयम इस त प्रोनौसेशन तो मैं भी हुप करते हूं आपको भी जो वर्ड हाड लग रहा होगा प्रोनौस करने में अब उसका जो सही प्रोनौसेशन आप जान चुके होंगे तो चलिए इस पोयम का मिनिंग भी डिसकास कर लेते पैरग्राफ वाइस तो चलिए दोस्तो स्टार्ट कर यहां पर जैसे कि पहले नेम था दोस्तो आईउयग्वलाइट इसका मतलब यह दोस्तो मुझे लाइटा। बनना यह तो चलिए पहले हम बता देता हूं मैं आपको की लाइठ आउस का एक्च्वाल मिनिंग क्या होते है तो यहां पर जैसे की आप जानते हूं जब रात हो जाता है तो जब शिप्स ट्रैवल करते तुने डिरेक्शन दिखने के लिए फिर किसी इंस्ट्रूमेंट का यूज करते तो रात को दोस्तों अगर कमपस भी उसकरते अंधेरे के वज़े से कुछ दिखता नहीं सामने का जैसके हम जानते हैं समंदर में तो यहां पर दोस्तो लाइट हाउस बनाया जाता है जो दोस्तों जितने भी शिप्स आते जाते रहते उनको डिरेक्शन दिखाने का काम करता है तो यह दोस्तों एक टॉप मतलब बिल्डिंग जैसी होती उपर से लाइट जालता है जैसके आप मैंसे बहुत सारे लोग ने देखा भी होगा तो दोस्तों लाइट हाउस का यही काम होता है जितने भी रात को शेप पतलब डिकलती आदम लोग उसे कंड्रूल करते तो जिस से की जो कम दो चलारे हो घंख रहे चला चल जाने और सामने से शाषी पाजाएगा थोन तकरा भी इस वह जैसे लाइठ उससका काम यही होते हैं कि उनको प्रिशन गाले कर Size घंख उंका कार वही शुझात ऊते हैं तो यहाँ पे जैसे की पोईट बोलते हैं मुझे भी लाइट हाउस बनना है एकदम वाइट मतलब कलर में और एकदम स्क्रब्ड तो इसका मतलब दोस्तों क्या है जैसके हम जानते रात को वाइट चीजे जाधा चमकती है तो यहाँ पे जान बुचके दोस्तों यह दोस्तों यहाँ पे जैसकी पोईट भी बोलते है मैं मुझे भी पनलब एकदम लाइट ऊसके तरह बनना है पूरा मतलब अच्छा सा एकदम सुन्दर सा पूरे हॉइट कलर में और यहाँ पिपोईट आगी बोलते है I would like to be a lighthouse and stay awake all night तो यहाँ पर जैसे कि poet आगे भी बोलते हैं मुझे भी एकदम lighthouse के तरह बनना है क्योंकि मुझे भी पूरी राद भर जागना है यहाँ क्योंकि दोस्तों जैसके हम जाते हैं जो lighthouse का काम रहता है दोस्तों पूरी राद भर चलता है क्योंकि पूरे राद भर वही दोस्तों सारे ships को direction दिखाने का काम करता है तो इस वर जैसे poet भी बोलते है मुझे भी राद भर पूरी राद भर जाके सभी को help करनी है जैसे कि यहाँ पर poet बोल रहे तो यहाँ पर दोस्तों यह इस paragraph का meaning इस तरह के से था तो चलिए डिसकस कर लेते हैं हमाई second paragraph का meaning भी और देखते हैं poet actually आगे क्या बताते है तो दोस्तों second paragraph इस तरह के से तो यहाँ पर जैसे कि दोस्तों second paragraph में poet बोलते है तो इसका मतलब क्या है दोस्तों यहाँ पर जो अगर वो light house बता रहे अगर मैं light house होता तो यहाँ पर मैं सभी चीज़ पर अपना नजर रखता जिहां दोस्तों क्योंकि light house पर जो भी मतलब workers काप करते तो उनका काम होता है कोई भी ship आएगा तो उनको सबसे पहले दूर से पहले पता कर लेना होता है फिर उनको सही direction बताना होता है मतलब जितने भी ships जो चला रहे होते ताकि उन्हें traveling के तरफ traveling के दोरान मतलब कोई difficulty ना है और वो भी अपने destination तक successfully पहुंच वाए तो यहाँ पर point भी वही बोलते है मैं अपना जो नजर पूरे पेमलाब में जो सी रहेगा सी मतलब समूदर के उपर सारा मेरा नजर रहेगा जो भी ship आएगा उसके दोस्तों में direction बताऊंगा और उसके destination तक पहुंचाने में मेरी पूरी help करूँगा और आगे point बोलते है I would like to be a lighthouse with the ships all watching me तो यहां पर दोस्तों लाशने point बोलते मुझे भी एक lighthouse बनना है क्योंकि जितने भी ships आएंगे सभी लोग मेर से मुझे देखेंगे जिहां क्योंकि जैसके हमने discuss कर लिया था जितने भी ships होते हैं दोस्तों lighthouse की मदद से direction पता करते हैं तो यहां पर poet भी वही बोलते हैं अग दोस्तों point की outcomes इस तरह किसे कि यहां पर जैसे कि शुरुआत में आपको बता दिया था यहां पर point बताना चाहरे थे light house के जितने भी specialities होती है जैसे कि हमने करके discuss कर लिया था यह सभी ships को direction दिखाता है और रात में दोस्तों यह काम करता है क्योंकि रात में हम जैसकी जानते ships के मतलब आप बोल सकते drivers को तो यहां पर दोस्तों उन्हें भी help हो जाती है और वह भी अपने destination तक अच्छे से पहुच जाते हैं तो दोस्तों इस तरगी सती पोईम के outcomes तो अगर पोईम में अच्छी लेगे तो comment में आके ज़रू बताना और इस रूड़ों को दोस्तों ज करता रहूंगा तो आपको सबसे पहले नॉड़िकेशन मिल जाएगा और आप भी मेरी वीडियो को सबसे पहले इंजॉइ कर पाऊगे तो मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए stay motivated with us and take our steps to our success